नमस्कार। OUSRHH की व्याख्यान श्रृंखला में आपका स्वागत है। आज किसान नेताओं की कथा को आगे बढ़ाते हुए, उनके इतिहास को आगे बढ़ाते हुए मैं चर्चा करूँगा Swami Sahajanand saraswati के ऊपर। एक इतने बड़े किसान नेता जो 1920 के दशक से लेके और 1950 तक बिहार से, बिहार किसान सभा से जिन्होंने अपना किसान के समर्थन में संगठन करने का कार्य प्रारंभ किया और जो बाद में ऑल इंडिया किसान सभा के स्थापना कर 1936 में उसके अध्यक्ष बने और उसके बाद में फॉरवर्ड ब्लॉक में नेताजी सुभाष चंद्र बोस के दाएँ हाथ बने। उन Swami Sahajanand saraswati की जो एक स्वामी थे, लेकिन किसानों के दुख और किसानों को कष्टों को देखने के बाद उन्होंने किसान की सेवा, किसान के पक्ष में संघर्ष, जमींदारी को उखाड़ फेंकना और अंग्रेजों को उखाड़ फेंकना अपना धर्म बनाया। और उस धर्म को लेकर के Swami Sahajanand saraswati ने जो आंदोलन किए, जो कार्य किए, अफसोस ये है कि किसी इतिहास की किताब के छोटे मोटे पन्नों में बस सिर्फ एक उनका नाम का जिक्र होकर रह जाता है। उन्होंने जो पुस्तकें उस समय लिखी, किसानों के दोस्त और दुश्मन, किसान कैसे लड़ते हैं, और फिर अपनी जीवनी लिखी पूरी कि उन्होंने किस तरीके से किसानों को लामबंद किया और किस तरीके से किसान संघर्ष को आगे बढ़ाया। उनकी पूरी बात कहना तो बहुत मुश्किल है, लेकिन मैं कुछ महत्वपूर्ण उनके जीवन के किसान सभा के आपको अनुभव और उनके संघर्ष बताता हूं आपको। 1936 के फैजपुर सेशन में जब Congress ने एक एग्रेरियन प्रोग्राम दिया था, उस एग्रेरियन प्रोग्राम के लिए Swami Sahajanand saraswati बिहार के किसानों ने और आंध्रा के एनजी रंगा किसान लीडर थे, उन्होंने बाध्य किया था Congress को कि Congress अपनी नीति को स्पष्ट करे चुनाव में जाने से पहले कि किसानों के प्रति Congress की क्या नीति होगी, और बाध्य होकर के Congress को एग्रेरियन प्रोग्राम देना पड़ा था। वो अलग बात है कि मंत्रालय बनने के बाद में Congress उस प्रोग्राम से पीछे हट गई जो वायदे उन्होंने किए थे।
चुनाव जिस समय हो रहे हैं उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर, तो Swami Sahajanand saraswati ने कहा कि ऐसे Congress नेताओं को खड़ा करिए जो किसान के समर्थन में जाकर के बात कर सके। एनजी रंगा ने तो एक वो पीजेंट्स प्लेज तक निकाल दी थी, किसानों की आ, क्या कहेंगे, किसानों के लिए एक शपथ लेने तक की बात निकाल दी थी कि जो चुनाव में इसमें खड़े होते हैं उनको वो किसानों की सहायता करने की शपथ लेनी होगी, जबकि नेहरू जी ने उसे कंडेम किया और उस शपथ को वापस हटवाया। और जिस समय चुनाव के लिए वहां पे कैंडिडेट चुने जा रहे थे तो उस समय शिकायत गई सरदार पटेल पे और मौलाना आज़ाद के पास कि बिहार के अंदर जाति के आधार पर Congress जो है उम्मीदवार खड़े कर रही है। तो उसका राजेंद्र बाबू ने जवाब दिया कि हाँ ये बात सही है, लेकिन हम क्या करें, हमारा उद्देश्य तो Congress को जिताना है, इसलिए हमें जातिवाद पे ध्यान देना पड़ रहा है। जबकि सहजानंद सरस्वती ने इसका घोर विरोध किया था। मंत्रालय बनते ही किसान सभा की तरफ से आंदोलन किए गए कि अपने उन वायदों को पूरा करिए जो वायदे आपने चुनाव से पहले किए थे किसान को लेकर के। और स्थिति यहां तक आ गई कि Congress ने बिहार किसान सभा के ऊपर बैन लगा दिया। आप समझेंगे, Congress का मंत्रालय अपनी उस किसान सभा पे बैन लगा रहा है जो किसान सभा देश की आजादी की बात कर रही है, जो किसान सभा उन जमींदार पिट्ठुओं से लड़ने की बात कर रही है जो अंग्रेजों के पिट्ठू हैं। Swami Sahajanand saraswati के कई जिलों में जाने पे बैन लगा दिया गया कि ये सिर्फ किसान सभा की बात कर रहे हैं, इनको नहीं जाने दिया जाएगा। और दूसरी तरफ किसान कोमिला के अंदर 1938 में एक ऑल इंडिया किसान सभा का अधिवेशन होता है, इंदुलाल याज्ञिक गुजरात से, सहजानंद सरस्वती उसके अध्यक्ष हैं। और वहां पे जो प्रजा कृषक पार्टी मुस्लिम लीग का शासन है, इस मुस्लिम बाहुल्य जिले के अंदर वो नहीं चाहता कि किसान सभा और Swami Sahajanand saraswati आके भाषण दें, और उन्हें रोकने के लिए वो रास्ते में कुरान की आयत बिछा देते हैं। और उन आयतों के बिछने के बाद में सोचते हैं कि किसान इन पे से चल के नहीं जाएगा, मुसलमान किसान, वो जाता है और वहां उस स्वामी को सुनता है जो अपने गले में जनेऊ पहनता है और जो इस बात के ऊपर अहम देता है कि किसान का एक ही धर्म है, किसानी। और जब तक किसान शोषण मुक्त नहीं होगा तब तक देश को आजाद कैसे माना जा सके।
एक और बड़ी महत्वपूर्ण घटना Swami Sahajanand saraswati ने लिखी है कि 1930 के दशक में यूरोप जब आर्थिक मंदी से बाहर निकला है तो बहुत सारी चीनी की मिलें बनाई गई। तो बिहार में, उत्तर प्रदेश में चीनी की मिल बनाई जा रही थी। तो लिखता है एक जगह कि डालमिया मेरे पास आए चीनी की मिल बनाने के लिए भीटा में। भीटा उनका आश्रम था, वही हेडक्वार्टर था किसान सभा का बिहार में। तो लिखते हैं कि मैंने कहा कि चीनी की मिल तो यहाँ बनेगी बनेगी, अंग्रेज बनाएगा या कोई और बनाएगा, तो भाई ये गांधी टोपी पहनने वाला पूंजीपति है तो इसकी मदद कर दी जाए जब ये मदद मांग रहा है तो राष्ट्रवादी है। और डालमिया ने उनको ये आश्वासन दिया कि चीनी की मिल के लिए जो गन्ना खरीदा जाएगा उसकी उचित कीमत किसानों को दी जाएगी और जो मजदूर वहाँ होंगे उनको तनख्वाह भी उचित दी जाएगी और मजदूरों के बच्चों के लिए स्कूल बनाया जाएगा, राष्ट्रवादी, ये सब तमाम तरीके के जो आश्वासन जो हैं वो दिए गए। और जब वो मिल बन गई तो ना तो गन्ने की कीमत दी गई, ना मजदूरों की रोजगारी उतनी दी गई, और जो उस समय वो स्कूल वूल बनाने की राष्ट्रवादी बात थी बच्चों के लिए मजदूरों के, कुछ नहीं बनाया गया। तो स्वामी सहजानंद जी ने इस सवाल को उठाया कि ये तो आपके वायदे थे। तो कहते हैं कि डालमिया मुझसे कहते हैं कि भाई मैं क्या करूं, मैं तो राष्ट्रवादी पूंजीपति हूं, मेरे पे तो इतना पैसा ही नहीं है। और उनके इस तर्क को नहीं माना Swami Sahajanand saraswati और किसानों ने मिल को गन्ना सप्लाई करना बंद कर दिया। 1938 का वाकया है ये। अब किसानों ने जब गन्ना सप्लाई बंद कर दी मिल को, तो मिल ने दूसरी जगह से गन्ना मंगाने की कोशिश की कि मिल चलती रहे। तो उसके एवज में जो मजदूर थे उस मिल के अंदर, क्योंकि वो सारे किसान थे, आसपास के किसान ही वहां पे मजदूर भर्ती किए गए थे, उन्होंने किसानों के पक्ष में अपनी हड़ताल कर दी। ये भारत की पहली हड़ताल थी जो किसान और मजदूर ने मिलकर के एक हड़ताल की थी। नतीजतन मिल को झुकना पड़ा, लेकिन फिर कुछ दिन बाद मिल ने अपने वायदे वापस ले लिए, मजदूरों को तनख्वाह नहीं दी, तो मजदूर जो है उन्होंने हड़ताल कर दी। मिल ने दूसरी जगह से मजदूर लाने चाहे तो अब किसानों ने गन्ना देना बंद कर दिया, और फिर दोनों ने मिलकर संघर्ष किया। और इस संघर्ष का इतना व्यापक प्रभाव पड़ा कि Federation of Indian Chamber and Commerce तक में यह सवाल उठा, वाइसरॉय तक यह सवाल गया कि ये तो अराजकता आ रही है, इसको दबाया जाना चाहिए। और उसको दबाने के पूरे प्रयास Congress के मंत्रिमंडल द्वारा उस समय बिहार के अंदर किए गए।
ऐसे बहुत से घटनाएं हैं उन्होंने दी हैं। मेरा जीवन संघर्ष जो उन्होंने अपनी पुस्तक लिखी है, आप पढ़िए उस किताब को, हिंदी में भी है, उसका अंग्रेजी में भी अब अनुवाद हो गया है। किसान कैसे लड़ते हैं उसका भी अनुवाद अंग्रेजी में भी हो गया है। किसानों के दोस्त और दुश्मन उसका भी अनुवाद हो गया है। काफ़ी अब शोध हो रही है उसके ऊपर, लेकिन इस शोध के जो नतीजे हैं वो आम जनता तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। उसके बाद में राष्ट्रीय स्तर पर स्वामी सहजानंद जी के जो साथी थे, शील भद्रा जी, इंदुलाल याज्ञिक, एन जी रंगा, ये बहुत महत्वपूर्ण नेता उस समय के किसान आंदोलन के बने। ये लोग अपना अखबार भी निकालते थे, ऑल इंडिया किसान सभा बुलेटिन, जिस अखबार में पूरे देश के अंदर जहां जहां किसान संघर्ष कर रहे थे उनकी गाथा होती थी, जो आम अखबार या बड़े अखबार नहीं छापते थे उस बात को। किसानों की मांगे उठाई जाती थी जिसके अंतर्गत। लेकिन यहां ध्यान रखिए कि किसानों की मांगे करते करते के साथ साथ हमेशा उन लोगों ने राष्ट्रीय आंदोलन में Congress के साथ देने की बात की, कभी Congress का विरोध करने की बात नहीं की, लेकिन Congress जो है वो उनको विरोधी मानती थी। यहां तक हुआ कि 1938 का हरिपुरा जो Congress का सम्मेलन होना था, उसके लिए जब डेलीगेट का चुनाव होना शुरू हुआ तो किसान सभा के जो Congress के वोटर थे, चवन्नी वाले, चवन्नी मेंबरशिप के, उनके नाम तक काट दिए गए, फर्जी वो बना दी गई वोटर लिस्ट। जब चुनाव होता है तो उन पे हाथी छोड़ दिए गए। और इस पे Congress ने ही, एआईसीसी ने ही एक कमेटी बनाई थी, वॉयलेंस इंक्वायरी कमेटी। उस वॉयलेंस इंक्वायरी कमेटी की रिपोर्ट भी आ गई, दो जिलों को लेकर के थी बिहार के, लेकिन उस रिपोर्ट को Congress ने कभी सार्वजनिक नहीं किया। आज भी वो एआईसीसी के पेपर्स के अंदर, तीन मूर्ति के अंदर वो रिपोर्ट पड़ी हुई है, जिसमें सारी चीजें मानी गई कि किसानों के ऊपर ये ये किया गया। किसान सभा में जब बैन लगाया गया तो बड़ी बातें हुई बाबा रामचंद्र इनको, स्वामी सहजानंद को गिरफ्तार करने की। तो एक बड़ी मजेदार चिट्ठी है उस समय की, जो बिहार का गवर्नर जो है वो वाइसरॉय को लिख रहा है। वो कह रहा है कि श्री किशन सिन्हा जो है बिहार का चीफ मिनिस्टर, ये स्वामी सहजानंद को गिरफ्तार नहीं करेगा।
क्योंकि इसने बिहार में सड़कें बनाने के जो ठेके हैं वो अपने लड़के को दे दिए हैं, और स्वामी सहजानंद को ये बात मालूम है, तो ये घबराता है कि अगर उसे गिरफ्तार कर लिया तो वो कहीं सार्वजनिक कर देना इस बात को कि बिहार के चीफ प्राइम मिनिस्टर कहलाते थे ये लोग, उस समय चीफ मिनिस्टर नहीं कहलाते थे, कि बिहार के प्राइम मिनिस्टर ने जो है वो अपने लड़के को ही जो है सड़क बनाने के ठेके बिहार के अंदर दे दिए। ये पत्र हैं बिहार के गवर्नर का वाइसरॉय के नाम पे। लेकिन किसान सभा को दबाने का पूरा इस समय प्रयास किया गया। स्वामी सहजानंद नेताजी सुभाष चंद्र बोस के साथ खड़े हुए। जब Congress ने उन पे डिसिप्लिनरी एक्शन लिया बेवकूफ़ी की बातों के ऊपर, और जब नेताजी ने फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया तो रामगढ़ के अधिवेशन में एंटी वॉर कॉम्प्रोमाइज सभा में स्वामी सहजानंद ने इसकी अगुवाई की, नेताजी के साथ रहे और उसके बाद में भारत छोड़ो आंदोलन तक और सब में इन लोगों ने हिस्सा लिया जब इनकी फिर गिरफ्तारियां हुई। हिंदुस्तान के वामपंथियों की आलोचना करते हुए Swami Sahajanand saraswati ने अपने मरने से कुछ दिन पहले लिखा था कि हिंदुस्तान के वामपंथी दुनिया भर से बात कर सकते हैं, लेकिन आपस में बैठ के बात नहीं कर सकते। एक कहता है मेरी थीसिस सही है और दूसरा कहता है मेरी थीसिस सही है। इससे बढ़िया कमेंट मैंने वामपंथियों में नहीं देखा उस दौर के अंदर किसी का दिया हुआ, क्योंकि ये सहजानंद जो थे ये किसान मजदूर दोनों के लिए थे, लेकिन ये उस समय की सीपीआई की तरीके से रूस से अपना डायरेक्टिव नहीं लेते थे कि जो रूस का कम्युनिस्ट करेगा वही भारत का कम्युनिस्ट करेगा। भारत के कम्युनिस्टों ने तो विश्व युद्ध में साथ दिया अंग्रेजों का, लेकिन सहजानंद सरस्वती और किसान सभा को लोगों ने बयालीस के आंदोलन में भी हिस्सा लिया और उसके बाद में भी जो है पूरा अंग्रेजों का विरोध किया, हर तरीके से उनका साथ दिया, आज़ाद हिंद फौज का स्वागत भी किया। तो बहुत से वृत्तांत स्वामी सहजानंद के साथ जुड़े हुए हैं और मैं आपको कहूँगा भी कि आप इसमें वॉल्टर हौसर की किताबें देखिए, उसने तीन किताबें स्वामी सहजानंद सरस्वती के ऊपर लिखी हैं। कुछ आर्टिकल मेरे लिखे हुए भी हैं इसके ऊपर, Congress किसान संबंधों के ऊपर, जिनमें विस्तृत रूप से मैंने चर्चा की है Swami Sahajanand saraswati की। और आज भी बीटा के अंदर वो आश्रम मौजूद है, वहाँ से swami ji के नाम के ऊपर ट्रस्ट भी चलता है।
और उनके कारनामों को याद कर आगे क्या करना है वो सीख लेकर के भी चला जाता है। धन्य थे ऐसे किसान नेता जिन्होंने सब कुछ किसानों के लिए किया और बदले में अपने लिए उन्होंने एक साइकिल तक नहीं खरीदी होगी, घर तो खरीदना या अपनी जायदाद बनाना बहुत बड़ी बात रही होगी। फिर मिलेंगे, नमस्कार।